Hello everyone, welcome to Raj ki Recipe. Friends, आज Raj ki Recipe में बिल्कुल होटल स्टाइल, वह भी घर पर बने मसालों के साथ सांभर बनने वाला है और आपको ये यकीनन पसंद आने वाला है। सांभर साउथ इंडिया में बहुत ही फेमस है, जिसे इडली, डोसा, मेदू बड़ा, उत्तपम और इसे चावल के साथ भी खाया जा सकता जाता है। ऐसा कहा जा सकता है कि सांभर के बिना South Indian food अधूरा है। सांभर tuar dal और कई तरह के सब्जियों को मिलाकर बनाया जाता है। सब्जियां आप अपने चॉइस के अनुसार कोई भी ले सकते हैं, जो भी सब्जी आपके घर में अवेलेबल है वो ले सकते हैं। मैंने यहाँ लौकी, बीन्स, गाजर, बैंगन, टमाटर, प्याज, आलू और हरी मिर्च को छोटे छोटे टुकड़ों में काट करके तैयार कर लिया है। tuar dal को आधे घंटे के लिए सोख करके रख दिया था और इसे भी दो तीन बार साफ पानी से धो करके रेडी कर लिया है। तो चलिए नेक्स्ट प्रोसेस की ओर चलते हैं। हमने कुकर को गैस के ऊपर रख दिया है और उसमें एक बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल दिया है। हमने यहाँ सरसों तेल का यूज़ किया है, आप चाहे तो कोई भी cooking ऑयल ले सकते हैं। कड़ी पत्ता डालेंगे और राई डालेंगे और राई और कड़ी पत्ता चटक जाए तो हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। प्याज को हम एक दो मिनट के लिए सौटे कर लेंगे। ज़्यादा प्याज को कुक नहीं करना है, इसे हमें गोल्डन ब्राउन बिल्कुल भी नहीं करना है। एक दो मिनट भुनने के बाद हम इसमें गाजर, बीन्स और एक एक करके सारे सब्जियों को डालेंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमारा प्याज भुन रहा है और अब हम इसे थोड़ा अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद हम दूसरी सब्जियों को ऐड करेंगे। तो हमारे प्याज हो चुका है, एक मिनट हो चुका है। अब इसमें गाजर और बीन्स को ऐड करेंगे, थोड़े से मिक्स करेंगे और एक एक करके सारी सब्जियों को भी हम डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। चलिए इसको मिक्स कर लेते हैं। आप देख सकते हैं मैंने सारे सब्जियों को एक साथ मिक्स कर लिया है। हरी मिर्च भी डाल दिया है इसमें। अब हम tuar dal जो हमने धो करके पहले से धो करके रखा था उसको भी इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। दो तीन मिनट तक अच्छे से भुनने के बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी इतना डालेंगे जिससे हमारी सब्जियां और दाल अच्छे से इसमें डूब जाए। पानी थोड़ा कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं अपने चॉइस के अनुसार। पानी हमने डाल दिया है। अब इसमें अच्छे कलर आने के लिए काश्मीरी रेड चिली पाउडर डालेंगे, हल्दी और नमक अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे। कुकर का ढक्कन लगा करके हाई फ्लेम पर एक सीटी आने तक और लो मीडियम फ्लेम आने तक हम दो या तीन सीटी आने तक हम कुक कर लेंगे। और जब तक हमारा सांभर कुक होगा तब तक हम मसाले तैयार कर लेंगे। तो चलिए देखते हैं sambar masala बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। हम एक बड़े चम्मच धनिया लेंगे, दो सूखी लाल मिर्च, मेथी दाना, काली मिर्च और एक चम्मच जीरा लेंगे। इसे हम कढ़ाई में थोड़े सा तेल डाल करके हाफ टी स्पून तेल डाल करके और इसको रोस्ट कर लेंगे और इसे फिर ठंडा हो जाने के बाद मिक्सी के जार में डाल करके और एक फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो हम इसे ड्राई रोस्ट कर लेते हैं पहले, उसके बाद हम इसका पेस्ट बना लेंगे। अगर आप मसाले को स्टोर करके रखना चाहते हैं तो इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं और बिना तेल का आप इसे रोस्ट करके और इसमें हींग और काला नमक डाल करके और पाउडर बना करके स्टोर करके रख सकते हैं। इमली को हमने भिंगा के रखा था, इसका भी पल्प तैयार कर लेते हैं। हमारे सांबर में एक सीटी आ चुका है। गैस का फ्लेम लो मीडियम कर देंगे और जब तक हमारा सांबर कुक हो रहा है तब तक हम मसाले ग्राइंड करके तैयार कर लेते हैं। तो हमारा सांबर बिल्कुल मतलब वो दस मिनट हो चुका है और दो तीन सीटी आ चुके हैं। तो हमने सांबर का कुकर का ढक्कन हटा करके चेक कर रहे हैं तो हमारा सांबर बिल्कुल मतलब रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं कि इसमें सब्जियों का चंक्स दिख रहा है। अगर आपको सब्जियों का चंक्स पसंद नहीं है तो आप एक पोटैटो मैशर से इसे मैश कर सकते हैं। इसमें हम ग्राइंड किए हुए मसाले को डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जो हमने इमली का पल्प निकाला था उसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे और दस मिनट तक लो फ्लेम पर इसे कुक होने देंगे। ढक्कन ऊपर से रख देंगे। ढक्कन कुकर का ढक्कन हम बंद नहीं करेंगे, ऊपर से इसे ढक्कन रख करके और दस मिनट तक हम इसे लो मीडियम फ्लेम पर कुक होने के लिए रख देंगे। धीरे धीरे हमारे सांबर को ऐसे ही कुक होने देंगे, जिससे इसमें टेक्सचर बहुत ही मतलब बढ़िया बन करके आएगा। आप देख सकते हैं कि किस तरह से हमारा सांबर बन रहा है। और जैसे कि मैंने पहले भी कहा था कि आपको चंक्स अगर पसंद नहीं है सब्जियों के तो आप इसे मैश कर सकते हैं किसी मैशर से। हमें सब्जियों का चंक्स पसंद है इसीलिए हम इसे मैश नहीं करेंगे। तो हमारा दस मिनट हो चुका है लो मीडियम फ्लेम पर कुक होते हुए। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से हमारा सांबर बिल्कुल डिलीशियस, कितना मतलब यम्मी बन करके तैयार हो चुका है। अब हमारा नेक्स्ट प्रोसेस एक और है, हमें इसमें तड़का लगाना है। तो चलिए हम सांबर में तड़का लगा लेते हैं। तड़का लगाने के लिए हमने एक तड़का पैन को गैस के ऊपर रख दिया है और हमने फिर से मस्टर्ड ऑयल का यहाँ पर यूज़ किया है। राई डालेंगे, राई चटक जाए तो कड़ी पत्ता ऐड करेंगे और सूखी लाल मिर्च को डालेंगे। अब जब अच्छे से ये भून जाए तो हम ये सांबर में ऐड कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से हमारे राई, कड़ी पत्ता और सूखी लाल मिर्च भून चुके हैं। अब चलिए सांबर में इसको ऐड कर लेते हैं। तो सांबर में हम तड़का लगा दिए। आप देख सकते हैं कि कितना मतलब यम्मी बन करके हमारा सांबर तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं कि कितना डिलीशियस दिख रहा है। तो चलिए देर ना करते हुए हम इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। तो हम इसे किसी एक बाउल में निकाल के देखते हैं।
आप देख सकते हैं कि कितना यम्मी लग रहा है। बिल्कुल होटल स्टाइल, रेस्टोरेंट स्टाइल हमारा मतलब सांबर बन करके तैयार हुआ है। हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं और सर्व कर लेते हैं गर्मा गर्म। तो हमने एक बाउल में निकाल लिया है, आप देख सकते हैं। आप इसे किसी भी चीज़ के साथ, जैसे इडली, डोसा, मेदू बड़ा, आप इसे चावल के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। चावल के साथ भी ये उतना ही टेस्टी लगता है जितना ये डोसा, इडली और मेदू बड़ा के साथ। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये मेरी recipe? Thank you so much for watching. अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना न भूलें। Once again thank you so much for watching.